ओम शान्ते आज है 21 नवेंबर 2024 प्रातह मुरली बापतादा मधुबन आज है सत्गुरुवार मिठे बच्चे तुम्हें अब टीचर बन सबको मन वशीकरन मंत्र सुनाना है यह तुम सब बच्चों की ड्यूटी है प्रश्ण है बाबा किन बच्चों का कुछ भी स्विकार नहीं करते हैं उत्तर में बाबा बोले जिने एहंकार है मैं इतना देता हूँ मैं इतनी मदद कर सकता हूँ बाबा उनका कुछ भी स्विकार नहीं करते बाबा कहते मेरे हाथ में चाबी है चाहे तो मैं किसी को गरीब बनाओं चाहे किसको सहुकार बनाओं यह भी ड्रामा में राज है जिन्हें आज अपनी सहुकारी का घमंड है वकल गरीब बन जाते हैं दुनिया का वर्सा देने यह तो बच्चों को पक्का है ना कि जितना हम बाप को याद करेंगे उतना पवित्र बनेंगे जितना हम अच्छा टीचर बनेंगे उतना उच पद पाएंगे बाप तुम्हें टीचर के रूप में पढ़ाना सिखाते हैं तुमको फिर औरों को सिख तुम पढ़ाने वाले टीचर जरूर बनते हो तुम क्या बनते हो पढ़ाने वाले टीचर जरूर बनते हो बाकि तुम कोई का गुरू नहीं बन सकते हो सिर्फ टीचर बन सकते हो गुरू तो एक सदकुरू ही है वह सिखलाते हैं सर्व का सदकुरू एक ही है वह टीचर बनाते तुम सबको टीच करके रास्ता बताते रहते हो, मन मनाभव का, बाप ने तुम्हारे पर यह ड्यूटी रखी है, कि मुझे याद करो और फिर टीचर भी बनो, तुम कोई को बाप का परिचय देते हो, तो उनका भी फर्ज है, बाप को याद करना, टीचर रूप में स्विस्टी चक्र की नॉलेज देनी पड़ती है, बाप को जरूर याद करना पड़े, बाप की याद से ही पाप मिट जाने हैं, बच्चे जानते हैं, हम पाप आत्मा हैं, इसलिए बाप सब को कहते हैं, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, तो तुम्हारे पाप मिट जाएंगे, बाप ही पतित पावन हैं, युक्ती बताते हैं, मिठे बच्चे, तुम्हारी आत्मा पतित बनी हैं, जिस कारण शरीर भी पतित बना हैं, पहले तुम पवित्र थे, अभी तुम अपवित्र बने हो अब पतित से पावन होने की युक्ती तो बहुत सहद समझाते हैं बाप को याद करो तो तुम पवित्र बन जाएंगे उठते बैठते चलते बाप को याद करो वो लोग गंगा स्नान करते हैं तो गंगा को याद करते हैं समझते हैं वो पतित पावनी है गंगा को याद करने से पावन बन जाना है ऐसा वो समझते हैं गंगा को याद करने से पावन बन जाना है परन्तो बाप कहते हैं कोई भी पावन बन नहीं सकते हैं पानी से कैसे पावन बनेंगे बाप कहते हैं मैं पतित पावन हूँ है बच्चों देह सह देह सहित दे के सब धर्म छोड मुझे याद करने से तुम पावन बन फिर से अपने घर मुक्तिधाम पहुँच जाएंगे। एक ही बार बाप खुद आकर अपना परिचय देते हैं इस मुक्ध द्वारा एक ही बार बाप माना 5000 वर्ष में एक बार आकर बाबा खुद आकर अपना परिचय देते हैं इस मुक्ध द्वारा इस मुक्ध की कितनी महिमा हैं गव मुक्ध कहते हैं वह गव तो जानवर है यह ह मनुश्य की बात, तुम जानते हो ये बड़ी माता है, जिस माता द्वारा, शु बाबा, तुम सब को एडॉप्ट करते हैं, तुम अभी बाबा बाबा कहने लगे हो, बाप भी कहते हैं, इस याद की यात्रा से ही, तुम्हारे पाप कटने हैं, बच्चे को बाप याद जाता है ना उसकी शकल आधी दिल में बैट जाती है तुम बच्चे जानते हो जैसे हम आत्मा है वैसे वह परमात्मा है शकल में और कोई फर्क नहीं है शरीर के समद में तो फीचर्स आधी अलग है बाकी आत्मा तो एक जैसी ही है जैसे हमारी आत्मा वैसे बाप भी परमात् परमधाम में रहते हैं हम भी परमधाम में रहते हैं बाप की महिमा क्या है अब परमपार है तो बाबा कहते कि तुम बच्चे जानते हो बाप परमधाम में रहते हैं हम भी परमधाम में रहते हैं बाप की आत्मा और हमारी आत्मा में और कोई फर्क है नहीं वह भी बिंदी है हम भी बिंदी है यह ग्यान और कोई को है नहीं तुम को ही बाप ने बताया है बाप के लिए भी क्या क्या कह देते हैं सर्वव्यापी है पत्थर ठिकर में हैं जिसको जो आता है वह क्या देते हैं ड्रामा प्लाइन अनुसार भक्ती मार्ग में बाप के नाम रूप देशकाल को भूल जाते हैं। तुम भी भूल जाते हो, आत्मा अपने बाप को भूल जाती है, बच्चा बाप को भूल जाता है तो बाकी क्या जानेंगे? गोया निधन के हो गए अगर बच्चा बाप को भूल जाता है तो बाकी क्या जानेंगे गोया निधन के हो गए धनी को याद ही नहीं करते हैं धनी के पाट कोई नहीं जानते हैं धनी कौन है हम सब के परमपिता परमात्मा धनी के पाट को ही नहीं जानते हैं, अपने को भी भूल जाते हैं, तुम अच्छी रिती जानते हो, बरोबर हम भूल गए थे आज की सत्खुरवार की वानी में बाबा कहते हैं गोया निधन के हो गए धनी को याद ही नहीं करते हैं धनी के पाट को ही नहीं जानते हैं अपनी को भी भूल जाते हैं तुम अच्छी रिती जानते हो बरोबर हम भूल गए थे हम पहले ऐसे देवी देवता थे, अब जानवर से भी बत्तर हो गए हैं, मुख्य तो हम अपनी आत्मा को भी भूले हुए हैं, अब realize कौन करा वी, कोई भी जीव आत्मा को यह पता नहीं है, क्या कोई भी जीव आत्मा को यह पता नहीं होगा, कि हम आत्मा क्या है, कैसे सारा पाट बजाते हैं, हम सब भाई-भाई है, यह ग्यान और कोई में नहीं है, इस समय सारी स्रिस्टी ही तमो प्रधान बन चुकी है, ग्यान नहीं है, तुम्हारे में अब ग्यान है, बुद्धी में आया, हम आत्मा इतना समय अपने बाप की ग्ल ग्लानी करते आये हैं ग्लानी करने से बाप से दूर होते जाते हैं सीडी नीचे उतरते गए हैं ड्रामा प्लैन अनुसार मूल बात हो जाती है बाप को याद करने की बाप और कोई तकलीफ नहीं देते हैं बच्चों को सिर्फ बाप को याद करने की तकलीफ है बाप कभी पूछते हैं कहता हूँ इन बातों में टाइम वेस्ट क्यों करते हूँ बाप को यात करो मैं आया ही हूँ तum को ले जाने इसलिए तुम बच्चों को यात की यातरा से पावन बनना है बस जाया भी आप भी यात करना है यह तो most easy है और कोई तरफ का विचार नहीं करना है यह तो most easy है बाप को याद करना है बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो automatically माबाप को याद करने लग परता है तुम भी समझो हम आत्मा बाप के बच्चे हैं याद क्यों करना पड़ता है क्योंकि हमारे उपर जो पाप चड़े हुए है वह इस याद से ही खतम होंगे हमारे उपर जो पाप चड़े हुए है वह इस याद से ही खतम होंगे इसलिए गायन भी है एक सेकेंड में जीवन मुक्ती जीवन मुक्ती का मदार पढ़ाई पर है और मुक्ती का मदार याद पर है जितना तुम बाप को याद करेंगे और पढ़ाई पर ध्यान देंगे तो उच नंबर में मरतबा पाएंगे धन्दा आदी तो भल करते रहो बाप कोई मना नहीं करते अपने धन्दा आदी जो तुम करते हो वो अभी दिन रात याद रहता है ना तो अब आप यह रुहानी धन्दा देते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो और 84 के चक्र को याद करो मुझे याद करने से ही तुम सतो प्रधान बनेंगे यभी समझते हो अभी पुराना फिर सतो प्रधान नया चोला मिलेगा याद समझाया यह भी समझते हो अभी पूराना चोला है फिर सतो प्रधान नया चोला मिलेगा अपने पास बुद्धी में तंत रकना है जिससे बहुत फाइदा होना है जैसे स्कूल में subject तो बहुत होते है फिर भी English पर Mark अच्छी होत उन्हों का पहले राज्य था इसलिए वह जास्ती चलती है अभी भी भारतवासी कर्जदार हैं भल कोई कितने भी धनवान हैं पर अंतों बुद्धी में यह तो है ना कि हमारे राज्य के जो हेड्स हैं वह कर्जदार हैं गोया हम भारतवासी कर्जदार हैं प्रजा जरूर कह पर आधा कल्ब हम कोई से भी करजा उठाने वाले नहीं हैं, करजदार पतित दुनिया के मालिक हैं, हमारा भारत ऐसा है, गाते हैं ना, तुम बच्चे जानते हो कि हम बहुत साहुकार थे, परिजादे और परिजादियां थे, यह याद रहता है हम ऐसे विश्व के मालिक थे, अभी बिलकुल करजदार और पतित बन पड़े हैं, यह खेल क्या है, यह खेल की रिजल्ट बाब रहे हैं, रिजल्ट क्या हुई है, तुम बच्चों को स्मृति आई है, सत्युक में हम कितने साहुकार थे, किसने तुमको साहुकार बनाया, बच्चे कहेंगे बाबा, आपने हमको कितना साहुकार बनाया था, एक बाप ही साहुकार बनाने वाला है, दुनिया इन बातों को नहीं जानती लाखों वर्ष कह देने से सब भूल गए हैं कुछ नहीं जानते तुम अभी सब कुछ जान गए हो हम पदमा पदम सहुकार थे बहुत पवित्र थे बहुत सुखी थे वहां जूट पापादी कुछ होता नहीं सारे विश्व पर तुम्हारी जीत थी गायन भी है शुबाबा आप जो देते हो वो और कोई दे नहीं सकता कोई की ताकत नहीं जो आधा कल्प का सुख दे सके बाब कहते हैं भक्ती मार्क में भी तुमको बहुत सुख अथा धन रहता है भक्ती मार्क में भी क्या होता है तुमको बहुत सुख अथाहधन रहता है कितने हीरे जवाहर थे जो फिर पिछाड़ी वालों के हाथ में आ जाते हैं अभी तो वह चीजी देखने में नहीं आती है तुम फरक देखते हो ना तुम ही पूज्य देवी देवता थे फिर तुम ही पुजारी बने हो आप ही पुजारी बाप कोई पुजारी नहीं बनते हैं परन्तु पुजारी दुनिया में तो आते हैं ना बाप कोई पुजारी नहीं बनते हैं परन्तु पुजारी दुनिया में तो आते हैं ना बाप तो एवर पुजारी होते नहीं उनका ध तुमको पुजारी से पुज्य बनाना रावन का काम है तुमको पुजारी बनाना ये दुनिया में किसको पता नहीं है तुम भी भूल जाते हो रोज रोज बाप समझाते रहते हैं बाप के हाथ में हैं किसको चाहे सहुकार बनाए चाहे गरीब बनाए बाप कहते हैं जो सहु उन्हों को गरीब जरूर बनना है, बनेंगे ही, क्या समझाया बाबा ने? बाबा ने आज बहुत गुय बाते समझाई हैं, बाबा कहते हैं कि जो सहुकार हैं उन्हों को गरीब जरूर बनना है, बनेंगे ही, उन्हों का पार्ट ऐसा है, वो कभी ठहर न सकें, धनवान को एहं कार भी बहुत रहता है ना मैं फलाना हूँ यह यह हमको है घमन तोड़ने लिए बाबा कहते हैं यह जब आएंगे देने के लिए तो बाबा कहेंगे दरकार नहीं है यह अपने पास रखो जब जरुरत होगी तो फिर ले लेंगे क्यूंकि देखते हैं काम का नहीं है अपना घमंड है तो यह सब बाबा के हाथ में है ना लेना वा न लेना बाबा पैसे क्या करेंगे दरकार नहीं यह तो तुम बच्चों के लिए मकान बन रहे हैं आकर के बाबा से मिलकर ही जाना है सदैवतों रहना नहीं है पैसे की क्या दरकार रहेगी कोई लशकर वा तोपे नहीं करते हो सिवाए बाप को याद करने के बाप ने फर्मान किया है मुझे याद करो तो इतनी शक्ती मिलेगी यह तुम्हारा धर्म बहुत सुख देने वाला है बाप है सर्वशक्तिमान बाबा क्या है सर्वशक्तिमान तुम उनके बनते हो सारा मदार याद की यात्रा पर है यहां तुम सुनते हो फिर उस पर मन्थन चलता है जैसे गाय खाना खाकर फिर उगारती है मुख चलता ही रहता है तुम बच्चों को भी कहते हैं ग्यान की बातों पर खुब विचार करो बाबा से हम क्या पूछें बाब तो कहते हैं मन मनाभव जिससे ही तुम सतो प्रधा बनते हो या aim object सामने है तुम जानते हो सर्वगुण संपन्न सोलकला संपन्न बनना है या automatically अंदर में आना चाहिए कोई की गलानी वा पाप करम आदी कुछ भी ना हो कोई भी तुमको उल्टा करम नहीं करना चाहिए century one है ये देवी देवता है पुरशारत से उँझपद पाया है ना उन्हों के लिए गाया जाता है अहिंसा बाबा को हम याद करते हैं कितना समय हम याद करते है इतनी दिल लग जाए जो यह याद कभी भूले ही नहीं अब बेहद का बाब कहते हैं तुम आत्माएं मेरी संतान हो सो भी तुम अनादी संतान हो वह जो आशिक माशुक होते हैं उन्हों की है जिस्मानी याद जैसे सक्षतकार होता है फिर गुम हो जाते हैं वैसे वह भी सामने आ जाते हैं उस खुशी में ही खाते पीते याद करते रहते हैं तुम्हारे इस याद में तो बहुत बल है क्या कहा बाबा ने जैसे साक्षतकार होता है फिर गुम हो जाते हैं वैसे वह भी सामने आ जाते हैं उस खुशी में ही खाते पीते याद करते रहते हैं तुम्हारे इस याद में तो बहुत बल है एक बाब को ही याद करते रहेंगे यह बहुत गुह लाइन है कि वह जो आशिक माशुक होते हैं उन्हों की है जिस्मानी याद जैसे साक्षातकार होता है फिर गुम हो जाते हैं वैसे वह भी सामने आ जाते हैं उस खुशी में ही खाते पीते याद करते रहते हैं तुम्हारे इस याद में तो बहुत एक बाप को ही याद करते रहेंगे और तुमको फिर अपना भविश्य याद आएगा विनाश का साक्षातकार भी होगा आगे जल जल्दी जल्दी विनाश का साक्षातकार होगा फिर तुम कह सकेंगे कि अभी विनाश होना है बाप को याद करो बाबा ने यह सब कुछ छोड और दियाना कुछ भी पिछाडी में याद ना आए अभी तो हम अपनी राजधानी में चलें नई दुनिया में ज़रूर जाना है योगबल से सब पापों को भसं करना है इसमें ही बड़ी मेनत करनी है घडी घडी बाप को भूल जाते हैं क्योंकि यह बड़ी महीन चीज है मि से तुम्हारी कमाल जास्ती है बाबा लिखते है न ग्यान की भूभू करते रहो आखिरन जाक पड़ेंगे जाएंगे कहां तुम्हारे पास ही आते जाएंगे एड होते जाएंगे तुम्हारा नाम चार होता जाएगा तुम्हारा नामा चार होता जाएगा क्या होगा तोड़े होना अच्छा मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड बॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड बॉनिंग नमस्ते नमस्ते ओम शांती धारना के लिए मुख्यसार ग्यान का खुब विचार सागर मंतन करना है जो सुना है उसे उगारना है अंतर मुख हो देखना है कि बाप से ऐसी दिल लगी हुई है जो वह कभी भूले ही नहीं दूसरी पॉइंट कोई भी प्रशना आधी पुछने में अपना टाइम वेस्ट न कर याद की यात्रा से स्वयम को पावन बनाना है अंतिसमय में एक बाप की याद की सिवाए और कोई भी विचार न आए ये अभ्यास अभी से करना है वरदान है दृड़ संकल प्रूपी वरत द्वारा वृतियों का परिवर्तन करने वाले महा महान आत्मा भव विस्तार में महान बनने का मुख्या धार है पवित्रता इस पवित्रता के वरत को कतिग्या के रूप में धारन करना अर्थात महान आत्मा बनना कोई भी दिड़ संकल प्रूपी वरत वरति को बदल देता है पवित्रता का वरत लेना अर्थात अपनी वरत रिती को श्रेष्ट बनाना, वरत रखना अर्थात, स्थूल रिती से परहेश करना, मन में पक्का संकल्प लेना, तो पावन बनने का वरत लिया और हम आत्मा भाई भाई हैं, यह ब्रदर हुड की वरित्ती बनाई, इसी वरित्ती से भ्रामन महान आत्मा बन गए, स्लोगन है, व्यर्त से बचना है तो मुख पर द्रिड संकल्प का बटन लगा दो झाल, इसक है हो कि मुख रखे फे लुखत रखनी संकल्प झाल, व्यर्त सहाAtt örली झाल, नहर रहिए है झाल, यह रखनाू की वरित्ती बनाई भाई है झाल झाल झाल